जितने आस्था चेनल पर कता सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना तो जिनकिया संपदा की कमी होती है वैवहू की कमी होती है लचमी की कमी होती है प्रतिष्ठा की कमी होती है धन की कमी होती है उसके लिए रविवार को अग ने करा उस वेपार में आपको फल नहीं मिला फिर आपने वेपार चेंज करा फिर बदल कर देखा फिर उस वेपार को करकर देखा उसमें फल नहीं मिला फिर आपने बापिस वेपार को बदलने का विचार किया तो हमारा निवेदन रहेगा उस वेपार को बदलने से पहले एक काम जरूर करकर देखिए तीन स्थान पर बेलपत्र को चड़ा कर देखिएगा अगर आपको लगे कि मैंने वेपार बदल लिया एक बार बदला कई लोग ऐसे भी होते हैं जो पैसा इखटा करते हैं धन एक गरित करते हैं और कोई वेपार ऐसा कर लेते हैं जिस वेपार में धन चले जाता है तो वो धन वापिस नहीं आता मारा जाओ वो वेपार का धन वापिस नहीं आपाता है तो बड़े दुखी होता है कि मेरा गया हुआ पैसा नी आरा मैं बड़ा कश्ट में हूँ मेरा खुद कही आ जाये न तो मैं निहाल हो जाऊ मेरा अपने ही नी आरा जो गया हुआ है तो मैं क्या बढ़नन करूँ उसको क्या करूँ उनके लिए भी ये प्रयोक ये शिव विद्धेश्वर सहीता का ये भाव बड़ा सुन्दर है मारा जी आप बेपार पर बेपार बदल कर देख लिए धन भी हमारा कहीं डूब गया आना ही रहा है तो प्रयास करना तीन इस्थान पर चड़ाई गई बेलपत्र हमें सुक का नुभाव करा देती बहुत द्यान लगाई अगर पहला अशुक सुन्दरी की जगा अब ये बेलपत्र जब भी भी आप चड़ाएंगे तो रवीवार की अगर प्रदोश पढ़ जाए कौनसे दिन? रवीवार की प्रदोश के दिन ये प्रयोग अवश्य करकर देखिएगा जादा बार नहीं करना है किवले एक ही बार करना बाबा उस स्वयम किरपा करेगा अपने मंदीर में अर्ठात अपने घर के पास कोई मंदीर हो शिवालय हो देवालय हो जहां शंकर भगवान विराजमान हो शिवलिंग हो ऐसी जगा पर अवश्य करेगा हमें कहीं दूर जाकर ये प्रयोग नहीं करना है अपने अपने शिवालय हो अपने जो घर के आसपास में शिवालय हो वह एक बेलपत्र अशुक सुंदरी वली जगा अब उसको अशुक सुंदरी की जगा पर भी चड़ाने का तरीका क्या है जब हम बेलपत्र चड़ाएंगे तो उस बेलपत्र को चड़ाते समय आपकी जो बेलपत्र की डंडी है वो बेलपत्र रविवार परदोश के दिन का यह उपाए यह बेलपत्र की डंडी है इस डंडी का भाग शिवलिंग की ओर होना चाहिए ये जो डंडी है इसका भाग अशुक सुंदरी पर जब ठिड़ाएंगे तो शिवलिंग की ओर इसका भाग होगा महारत दूसरी बेलपत्र को जब हम समर्पित करेंगे जया विशहरा शामरीबारी दवुतली देव मान लो जलाधारी उपर नहीं है शंकर जी के तो उसका इसमर्ण करकर पाचो कन्याओं का नाम लेकर जया विशहरा शामलीबारी दवुतली देव इनका इसमर्ण करकर संकर भगवान के शिवलिंग पर बेलपत्र रखेंगे बेलपत्र कहां रखना है आप अगर यहां बेठे हो तो आपके विपरीत में डंडी का मुख होना चाहिए यह बेलपत्र की जो डंडी है इसका मुख आपके विपरीत में हो आप यहां बेठे हो तो डंडी का मुख इदर होगा आप उदर बेठे हो तो डंडी का मुख इदर होगा आपके ठीक विपरीत की ओर डंडी का मुख हो ये दो जगा बेलपत्र समर्पित करने के बाद तरतीय बेलपत्र शिवलिंग की जो जलाधारी है जहाँ पर भगवान संकर का शिवलिंग रखा है वहाँ इसपर्ष कराकर केवल छुवाना है इसपर्ष कराकर बेलपत्री के पेड़ के नीचे ही कोई कंकर हो, कोई शंकर हो या कोई मिट्टी का डेला हो, नी हो तो वहीं मिट्टी को थोड़ी सी मुची करकर एक बेलपत्र बेटकर इस बेलपत्री की डंडी जड़की और मतलब जो ब्रक्ष होता है उस और इस डंडी का मुख होना चाहिए ये तीन रविवार के परदोश के दिन शंकर भगवान पर चड़ाई गई बेलपत्र से हमारा गया हुआ धन भी उनहा आने का रहता है और हमारा जो बेपार बार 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 बंद हो रहा है शिव की कृपा से एक बार चालू तो चालू होई ही जाता है शिव तत्व को जाए और निवेदा ने सब भाव से करना है रदय चित आनंद जो विश्व है चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुदभार की हो गुरुवार की हो शुकरवार की हो शनीवार की हो कोई विवार की हो प्रदोश प्रदोश काल में शाम का समय सूर्य दूब रहा हो बस दूबा ही हो और उस समय पर तेवल तीन दिन ऐसे रहेंगे तीन वार ऐसे रहेंगे तीन तिथियां ऐसी रहेंगी तीन समय ऐसा रहेगा जिस समय पर तेरे द्वारा निर्मित शूल को भी शिवधारण करेगा और जगत का तल्यान करेगा तीन दिन तीन तिथियां तीन वार तीन अच्छत्र तीन घड़ी तीन पल जिसमें बाबा शूल भी धारण करते हैं और शूल अकेले धारण नहीं करते मारज जो धतूरा होता है दर्शन करें धतूरे के काटे काटे सा होता है धतूरा तो धतूरे के साथ में बाबा शूल धारण करते हैं बेल पत्री के शूल को यह बहुत बहुत आनंद में कथा है मा माईकेर से गई सुस्राल में तो सुस्राल में दुख देखा सुस्राल में भी दुख देखने के बाद में भी पती को बहुत कुछ काम खुलवाया बहुत धंदे खुलवाया नोकरी लगवाई पर वह पती बार बार चोड़ कर आ गया बार बार तकली भोग रहा है बार बार क ये तीन घड़ी तीन अपल तीन अख्छत तीन समय तीन दिन में जो शूल मुझे समर्भित करता है उसके जीवन से में शूल अठादेता हूँ वो तीन दिन लिखें सकंद पुरान महराज बेसाक महीने में जो प्रदोश आती है बैसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हो परिशान हो गए हो खष्ट में जीवन जी रहे हो बहुत दुखी हो गए हो उनके लिए ये सकंद पुराण का चरितर फिर मिले ना मिले आप प्रेम से स पहला बैसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुदभार की हो गुरुवार की हो शुकरवार की हो शनीवार की हो कोई विवार की हो पर बैसाक महिने की प्रदोश प्रदोश काल में शाम का समय सूर्य दूब रहा हो बस दूबाही हो और उस समय पर सूरे के बाबा को धतूर के साथ में बेल पत्री न चड़ाते हुएं बेल पत्री के व्रक्ष के साथ काठे बाबा के शिवलिंग पर समर्कित करे जाते हैं महरत अपनी जिन्दगी में अर्चनों को हटाने के लिए तिर आप जिस वेपार में उतरें जिस वेवसाय में उतरें जिस नोकरी में उतरें आप दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी आप हार नहीं सकते नीचे नहीं आ सकते उन्नती पर ही चड़ेगी एक विशाक मास की प्र माराज, जो बड़ी शिवरात्री होती है, मागती, बड़ी शिवरात्री के अंतरगत, मध्यान का समय, दोपाहर के ठीक बारा बजे, चाहे पिर वो कोई भी दिन हो माराज, शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो, उस दिन भी धतूरे के साथ, बाबा को साथ काटे, बेल पत्री के व्रख्ष के समर्पित होते हैं मारा, इसमें आप यह वाले जो काटे हैं जो शिवरात्री के दोपार, 12 वज्यवाले हैं, अगर कोई मदिरह पीने वाला हो, वैसन में डूबने वाला हो, कोई जुआ कहलने वाला हो, कोई गलत बहिश्या ब्रक्त्री करने वाला, या अपने मार्गत से धिचलीत कोई व्यक्ति है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का ब्रक्ष है दूतिये शूल में वहां धारण करते हैं तरतिये शूल तीसरा शूल जो वर्णन करा गया महाराज भगवान स्रावन के महिने में स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुंबर पड़े जो भी पड़े स्रावन के महिने का दूसरा सुंबर आप सबको पहले भी स्रावन के महिने में जो कता कही उसका व्याख्यान बढ़ना नहीं करा कि सावन का महिने का महत्व क्या है वो भी आपको ऑनलाइन कता में आप लोग सुन चुके हैं लाइप कता में धतूरे के साथ बाबा को शूल समर्पित होता है ये भी हमारी बांधाओं को हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए नौकरी सर्विस के लिए बहुत सारे एक्जाम में आप पेट लिए गवर्मेंट एक्जाम के लिए नई हो रहा ये तीन बार मेरे शंकर को बेलपत्री के ब्रच के शूल समर्पित होते हैं उसका महीने में मट्मटी के पात्र का ज़ल घर अभी अभी क्या चल रहा है अभी आजिक चल रहा है अभी क्या चल रहा है जब आज सात का महीना है और है प्रयास करने बैसाक के महीने में मिट्टी के पात्र में जो रातरी भर जल रखा हो मिट्टी के पात्र में अगर आपके पास में घडा हो हंडा हो, नी हो तो दिया हो दीपक हो, कुलड हो कोई भी तुमारे पास में जो मिक्टी का पात्र उसमें जल भरना वो जल बैसाक के महिने की किसी भी सुमबार के दिन किसी भी सुमबार के दिन बैसाक महिने या किसी प्रदोश के दिन या बैसाक महिने के शिवरा करी के दिन मिक्टी के पात्र का जल अपने घर के प्रतेक व्यक्ति का इसपर्ष करा कर उस मिक्टी के पात्र के जल को तांबे के पात्र में डाल लीजी और घर के प्रतेक व्यक्ति का इसपर्ष करा लीजी और संकर भगवान कर कुंद कईश्वर महादेव के नाम से समर्पित करी कुंद कईश्वर महादेव कभी जीवन में पीछे पलट कर देखने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप उन्नती की सीड़ी की और बढ़ते चले बेसाक महिने में मट्ती के पात्र का जल भगवान शंकर को समर्पित होना चाहिए उसका सुक्ष हमारे जीवन को इकानन थल पर डाला जिसे करते हैं न कोई अच्छा मिले ना मिले धन मिलने से कोई बाग विशाली नहीं होता श्री शिवाय नमस्तु भ्यम सब बोली एक बार जम कर श्री शिवाय नमस्तु भ्यम प्रेक्टिकल जरूर करना कहीं सीवर वाला महरा जुट तो नहीं बोल रहा सास्त्रों की बाते हमेरे जीवन में हमें सुक प्रदान करें इसलिए भाव का अनंद करते हुए आज की कता को विराम देते हैं